दोस्तो जैसे कि आपको पता होगा रैसल मेने 39 के बाद रो का पहला एपिसोड वाकई में काफी तगड़ा था क्यूंकि हमारे जंगली सेर ब्रॉक लेसनर ने कोडी रोडस के उपर अपना तूफानी हमला करके सबके रोमते खड़े कर दिये थे जिसको देखकर सबका यही कह जैना है कि ब्रॉक लेसनर अपने पुराने हील केरेक्टर और बीष्ट मोड में आ चुके हैं लेकिन इस बात में कितनी सचाई है इसका पता तो हमें आने वाले कुछ एपिसोड में चल जाएगा लेकिन दोस्तों मानो या ना मानो ब्रॉक लेसनर और रोमन रेंज के गंटे को 2.05 मिलियन लोगों ने देखा था तो दोस्तों यही रीजन है कि डड़ुली ई ब्रॉक लेसनर और रोमन रेंज को काफी ज़्यादा पैसे और तगड़ा पुछ देती है क्यूंकि इनके सो में होने से डड़ुली ई को काफी ज़्यादा होता है दोस्तों ये बात गरम बात करें ब्रॉक लेसनर की तो कुछ न्यूज और रिकोर्ट के हिसाब से ब्रॉक लेसनर हमें रैसल मेनिया 40 तक डड़ुली ई के साथ देखने को मिलेंगे जिनमें उनके टोटल 5 मैचेस देखने को मिल सकते हैं जिनमें से एक मैच गुंतर के साथ होगा क्योंकि ऐसा खुद ब्रॉक लेसनर का कहना है कि वो गुंतर के साथ मैच करना पसंद करेंगे और इसके इलावा दोस्तों जबसे ब्रॉक लेसनर ने कोडी रोस के उपर अटेक किया है तब से ये निजूस काफी जादा रियूमर्ड है कि हमें ब्रॉक लेसनर वरसे कोडी रोस या फिर देखने को मिलेगा या तो ये match backless में हो सकता है या फिर summer slam में यही नहीं दोस्तों जब से ब्रोक लेशनर ने इकोड़ी रोडस के ओपर अटेक किया है तब से काफी लोगों का मानना है कि ब्रोक लेशनर रोमर्रेश की टीम जोइन कर सकते हैं लेकिन दोस्तों इसके chances बहुत कम है क्यूंकि दोस्तों ये जंगली सेर अपने रास्ते पर हमिशा केला चलता है लेकिन फिर भी दोस्तों आपको क्या लगता है क्या ब्रोक लेस्नर रोमर रेश की टीम में सामिल होना पसंद करेंगे और आप ब्रोक लेस्नर का मैच किसके साथ देखना पसंद करोगे ब्रोक लेसनर वर्से कोडी रोड्स वो आप मुझे कमेंड के थुरू बता सकते हैं